नमस्ते, मैं हूं ravindra gautam और आप देख रहे हैं bluntly speaking. दो फरवरी है और अगर मैं समय की एग्जैक्ट बात करूं तो समय है अभी बारह बजे। मैं तकरीबन यहां पे सवा ग्यारह बजे आ गया था और सवा ग्यारह से आ, कोशिश कर रहा हूं कि मैं किसी तरह से अंदर आंदोलन वाले एरिया में जा सकूं। गाड़ी तकरीबन यहाँ से जो अगर आप हम इसकी बात करें गुरु तेग बहादुर उस स्मारक से पीछे डेढ़ से पौने दो किलोमीटर पहले ही एक बैरिकेडिंग शुरू होती थी। पहले अगर आपको याद हो जहाँ से ब्लॉक्स थे वहाँ पे ही गाड़ियाँ अब रोक ली जाती हैं, कोई भी गाड़ी अंदर नहीं आ सकती, चाहे वो किसी की हो, अनलेस अनटिल किसी बड़े पुलिस अफसर की गाड़ी नहीं है तो वो नहीं आ सकती। यहाँ से भी जहाँ पे ये पहला स्टेज शुरू होता है उसके पहले ही आप ये देख रहे हैं कि ये बैरिकेड लगा हुआ है और यहाँ से आपको अंदर जाने की इजाज़त नहीं है, आप जा नहीं सकते हैं। अगर आप ये दिखाएंगे तो देख लीजिए किस तरह से ये आ, सारे ये जो सीमेंट के ब्लॉक्स हैं वो पहले से ही लगाए रखे गए थे और ये अब पूरी तरह से इनको ब्लॉक कर दिया गया है। और ऐसी स्थिति में मैं अगर आपको बात करूं कि क्यों नहीं जाने दे रही, क्योंकि पीछे जो दो तीन दिन पुरानी, चार दिन पुरानी जो घटनाएं हुई हैं कि जिस तरह से लोकल व्यक्ति आए, जो तथाकथित स्थानीय व्यक्ति आए, पत्थरबाजी हुई, उसको देखते हुए ये कह रहे हैं कि हमने यहाँ से किसी भी तरह की एंट्री अब बंद कर दी है। लेकिन सवाल ये होता है, क्या सरकार, क्योंकि ये सारा काम सरकार के कहने पे ही हो रहा है, अगर पत्रकारों को भी अंदर नहीं जाने दिया जाएगा तो फिर कौन जा सकता है? यानी कि उस आंदोलन वाले एरिया में आप, ठीक है, कॉमन मैन नहीं जा रहा है, कि आपको नहीं पता है कि वो लोकल है, किस मंशा से आया है, लेकिन जो पत्रकार हैं, जो मीडिया कर्मी हैं, अगर आप उनको भी अंदर नहीं जाने दे रहे हैं तो ये किस तरह का दबाव बनाया जा रहा है? ये दबाव अगर सरकार ये चाहती है कि वो हर तरह से हर चीज़ को दबा देगी, किसानों को आना जाना रोक देगी, मीडिया को आना जाना रोक देगी, चाहते ही मीडिया कर्मी अगर वहाँ पे जा सकेंगे। आज मेरे पास एक सुबह जब मैं घर से निकल रहा था तो एक मेरे पास कार्टून आया, मैंने उसको ट्विटर पे अपने डाला भी है, शेयर भी किया है कि वो मैं आपको इसमें आप अभी ये देख रहे हैं साइड में, तो ये मैं क्योंकि एडिट करने के बाद आपको मैं डाल रहा हूँ ताकि आप उसको देख सकें किस तरह, यानी कि मैं सुबह ये घर से देख के चला था और यहाँ पर आके यही स्थिति हो गई। और सच्चाई यही है, कोई भी कार्टून हो या फिल्में हो, कहा जाता है कि समाज का आईना होता है, यानी कि जो आर्टिस्ट होता है वो ये देखता है समाज में क्या घट रहा है और उसको वही उकेरने का प्रयास करता है, दिखाने का प्रयास करता है। सवाल ये है कि क्या जिस तरह से हम सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे फुटेज देख रहे हैं, पिक्चर्स देख रहे हैं, विजुअल्स देख रहे हैं कि लोगों को यहाँ पे रोकने का प्रयास किया जा रहा है, सीमेंट्स के बैरिकेड्स तो थे ही, उनको बनाया गया। अभी एक मैंने देखा था वीडियो, अगर इसमें भी मैं हो सकता दिखा भी सकूं विजुअल्स में, कि जो नीचे पत्थर लगा के यहाँ पे सीमेंट का घोल डाल के उसके ऊपर बड़े बड़े सरिये कांटे लगाए गए हैं, कटीले सरिया ही हैं, ताकि अगर कोई भी ट्रैक्टर, कोई भी गाड़ी, कोई भी ट्रक यदि उसको पार करके आता भी है, सीमेंट के बैरिकेड हटा देता है, तो वो टायर उससे फट जाएं। मैं बार बार सरकार से, अब क्योंकि सरकार जाति पे आ गई, आपने देखा कि किस तरह से पत्रकारों को भी गिरफ्तार किया गया, पत्रकारों के ऊपर मुकदमे भी हो रहे हैं। मनदीप पुनिया गिरफ्तार हैं, आज भी शायद अभी रिलीज़ नहीं हुए क्योंकि उनके एक उसमें से नॉन बेलेबल धारा भी लगाई गई। ऐसी स्थिति में अगर आप पत्रकारों को भी सरकार दबाएगी, जनता का भी मुंह बंद करना चाहेगी, सोशल मीडिया के ऊपर भी पहरा है, न्यूज़ चैनल कौन क्या दिखाएगा, जो न्यूज़ चैनल उनके फेवर में दिखा रहा है, सरकार के फेवर में बात कर रहा है, उसको प्रिविलेज है और बाकी लोगों को अगर प्रिविलेज नहीं है तो मैं समझता हूँ ऐसी स्थिति में, ऐसी समस्याओं में ये आंदोलन ख़त्म नहीं होगा, ये आंदोलन कम नहीं होगा, ये आंदोलन की आग भड़केगी, बड़ा होगा, क्योंकि हम सब जानते हैं जब भी किसी चीज़ को रोकने का प्रयास किया जाता है, जी हाँ, जब भी हम किसी चीज़ को रोकने का, दबाने का, कुचलने का प्रयास करते हैं, वो चीज़ें बड़ी होती चली जाती हैं। सरकार को इस मसले पे गौर से देखना होगा। आपको मैं एक बार ये सारा यहाँ का दिखा देते हैं कि एग्जैक्टली कौन सा एरिया है। आ, पवन से मैं कहूँगा सारा दिखाएं। पवन एक बार इधर से दिखाइएगा, ये इधर से, ये ये आप देख रहे हैं, ये यहाँ से अगर देखें जो मैंने आपको दिखाया था पहले कि ये यहाँ पे आ, सामने वो भारत पेट्रोल पंप है और दो पेट्रोल पंप होते हैं, एचपी का और भारत का, ठीक है, ये दो पेट्रोल पंप है। और अगर यहाँ पे अगर इस बोर्ड को देखें हम, ये गुरु तेग मेमोरियल का जो बोर्ड लगा हुआ है, बिल्कुल हम गुरु तेग मेमोरियल से ज़रा से आगे हैं। तो ऐसे ही कंडीशन में अगर आप देखेंगे तो ये सारी चीज़ें, और ये देखिए मैं और आपको दिखाता हूँ, ये यहाँ पे अगर देखेंगे, ये यहाँ पे जो लास्ट एक तरह से है, यहाँ से सब लोग पहले अंदर जाते थे। और ये जो आवाज़ अगर आप सुन पा रहे होंगे शायद, तो आवाज़ सुन पाएंगे जो स्टेज की माइक्स की आवाज़ है। ये सारी की सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, बसेस खड़ी हुई हैं जिसमें पुलिसकर्मी आते हैं। ये यहाँ का टॉल होता है। और अगर आगे ये देखेंगे तो ये यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि किस तरह से ये चीज़ें आपको सारी की सारी यहाँ पे दिखेंगी। तो मेरा सवाल यही है कि क्या सरकार को इस तरह से चीज़ों को बंद करना चाहिए? अगर सरकार इस मामले में इस तरह से पेश आ रही है तो मैं नहीं समझता हूँ कि ये आंदोलन ख़त्म होने की तरफ बढ़ रहा है। धन्यवाद, नमस्ते।